यार आज मेरे पास BUILDSKIL कंपनी की Paint Spray Gun, जो कि काफ़ी बढ़िया अच्छी क्वालिटी के SprayGun आपको मिल जाती है। अगर आप भी अगर परेशान हैं अच्छी क्वालिटी के SprayGun के लिए तो आपको BUILDSKIL कंपनी की, जो कि काफ़ी बढ़िया ड्यूरेबिलिटी के मामले में काफ़ी अच्छी आपकी ये मशीन मिल जाती है। इसमें आपको क्या क्या मिला हुआ है सारी चीज़ें आपको आज हम बताने वाला हूँ और इसकी आपको डेमो भी देने वाला हूँ। यहाँ पे ऊपर में एक आपको मिलता है कंटेनर, जिसकी अगर हम कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आपका इंडिकेटर भी बना हुआ है, 700 मिलीलीटर, 600, 500, आपको उसके अकॉर्डिंग जितना पेंट डालना है आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें आपको मिलता है एक कीप, जिसके थ्रू आपका पेंट यहाँ कंटेनर में जाएगा। इसके छेदे से ही आपको इसमें डालना है। अगर बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा फिर आपका जो मशीन है वो आपका खींच नहीं पाएगा, इसीलिए आपका ये कीप दिया हुआ है। अब चलिए हम बात करते हैं गन का। इस गन को आपको इंस्टॉल करना होगा, कैसे इंस्टॉल करना होगा वो भी आज को हम बताने वाले हैं। और मेन जो आपका कंप्रेसर है, इस मशीन में खासियत आपको ये मिलती है कि एक ही में आपको कंप्रेसर भी दे देगा और आपको गन भी दे देता है। बाकी और भी कंपनी में जाइएगा, हालांकि BUILDSKIL कंपनी के भी एक अलग से है, जो कि इस मॉडल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको हम मॉडल दिखाना चाहते हैं। यहाँ पे जो कि 600 वाट का है मॉडल, आपको डब्बे पे मिल जाएगी। डब्बे पे आपको मॉडल हम दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं item name, model number BPS2101, ये आपका मॉडल नंबर है। काफ़ी बढ़िया आपकी ये मशीन मिल जाएगी 600 वाट में, इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। अब देखिए यहाँ पे इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करना काफ़ी ईजी है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपका बना एक लॉक और इस साइड बना है लॉक ओपन का, ठीक है। यानी आपका मशीन दिखाते हैं आपको, मशीन को इसमें इस प्रकार लगाना है और आपको क्लॉकवाइज इसको घुमाना है। जैसे घुमाइएगा ये देख रहे हैं ये आपका लॉक लग चुका है, यानी आपका ये जो भी इंस्टॉलेशन प्रोसेस है ये आपका कंप्लीट हो चुका है। अब इसको आपको कंटेनर को लगाना है, इसमें कंटेनर को लगा करके आपको इस प्रकार घुमाना है। ऐसे आप घुमाइएगा, इसको थोड़ा सा आपको टाइट करना है ताकि इधर से आपका पेंट वगैरह लीक ना करे। अब यहाँ पे बात करते हैं क्या क्या इसमें फंक्शन दिया हुआ है। देखिए ये एक आपको ट्रिगर मिलता है, इस ट्रिगर को जैसे दबाइएगा ये आपका स्विच जो कि दबेगा और आपका ये मशीन चालू हो जाएगा। अब इसमें बात आती है, यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है, इसको आप जितना ढीला करिएगा इधर से पेंट उतना ही कम गिरेगा और इसको जितना आप टाइट करिएगा इधर से पेंट आपका उतना ही ज़्यादा आएगा। यानी इसको ढीला करने का मतलब है ये आपका थोड़ा सा दबता है ट्रिगर, और अगर ज़्यादा इसको आप टाइट कस दीजिएगा तो ये ट्रिगर आपका बहुत ज़्यादा दबेगा, इससे आपका पेंट ज़्यादा बाहर आएगा। अब यहाँ पे एक आप देख पा रहे होंगे जॉब व्हील, जॉग व्हील, इसका क्या काम है। यहाँ पे एक आप देख रहे हैं जो कि गोला बिंदी है और यहाँ पे देख रहे हैं थोड़ा सा लंबा में और बड़ा में है, ठीक है। अगर आप पूरा एकदम अगर लेफ्ट साइड में कर देते हैं, छोटा सा गोला में आपका पूरा पेंट होते जाएगा। अगर आप राइट साइड में पूरा घुमाते हैं। जितना ज़्यादा घुमाइएगा उतना ज़्यादा थोड़ा सा दूरी बढ़ेगा और ज़्यादा दूर में आपका स्प्रे करते जाएगा। अभी जब हम पेंट करेंगे तो आपको इस चीज़ के फंक्शन के बारे में आपको हम दिखाएंगे। और इसमें अलग से कोई भी फंक्शन नहीं है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इसको आपको किसी भी कपड़े से ये नहीं कि आपका ये थोड़ा सा अगर मशीन अगर हीट हो गया तो इसको कपड़े से आपको ढक करके, क्योंकि इसका जो भी एयर है इसी से एयर खींचेगा और यहाँ से आपका एयर बाहर आएगा और पेंट से यहाँ पे खींच करके पेंट करेगा। और आपको जब इसको खोलना होगा गन को तो कैसे खोलिएगा वो भी आपको हम बताते हैं। देखिए ये ऊपर में है, इसको आपको करना क्या है, आगे घसकाना है और आपको मशीन को देखिए, मशीन को आपको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है, फिर आपका ये जो भी है मशीन निकल जाएगा। चलिए इसको हम फिर से फिट कर देते हैं। अब यहाँ पे आती है जो आपका नोजल दिया हुआ है, नोजल को किस तरीके से खोलना है। नोजल को आप देख रहे हैं इस तरीके से आप खोल करके जब भी आपका पेंट हो जाए इस मशीन को ये पूरा नोजल अच्छी तरीके से धो करके, आपको एक चीज़ हम बताना भूल गए, इसमें आपका वाटर पेंट हो या फिर आपका ऑयल पेंट हो, दोनों आप इस मशीन से आसानी से कर सकते हैं। इसको आपको नोजल को इस प्रकार से टाइट करना है। बाकी और इस मशीन में अलग से कोई भी फंक्शन नहीं है। ये हैंडल है जिसको पकड़ के आप स्प्रे करिएगा। चलिए आप थोड़ा सा हम चलते हैं, इसको पेंट फिलअप करते हैं और आपको एक पेंट करके दीवार को दिखाते हैं कितने कम समय में ये मशीन आपको पेंट करके।
गाइस यार यहाँ पे मेरे पास ये एशियन पेंट और हम इसको फिलअप करेंगे इसमें। मैंने इसको चाय छानने वाला जाली इसलिए लिया क्योंकि थोड़ा बहुत अगर इसमें कुछ रहता है, क्योंकि ये वाटर पेंट है, थोड़ा बहुत अगर मोटा कण भी रहेगा तो ये आपका छन जाएगा। अब हम इसको डालेंगे इसमें इस प्रकार, इसको हम इस तरीके से पूरा छान लेंगे। ये देख रहे हैं काफ़ी आसानी से ये धीरे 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 धीरे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा पेंट रहेगा आपके ये जो मशीन है वो अच्छी तरीके से खींच नहीं पाएगा। आपको उतना ही लेना है पतला जितना आपका हो जाए, बहुत पतला भी नहीं रहेगा नहीं तो पेंट आपका बहने लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये मेरा पेंट इसमें हो चुका है। अब इसको हम करेंगे पैक, इसको लगाएंगे इसमें। इसको टाइट अच्छी तरीके से आपको कस लेना है ताकि यहाँ से लीक ना करे। अब चलिए आपको हम पेंट करके वॉल को दिखाते हैं।
इसको हम अभी थोड़ा सा करते हैं डॉट पॉइंट पे ताकि देखते हैं स्प्रे कितना आता है। थोड़ा सा हम इसको बढ़ाते हैं।
तो गाइस यार फाइनली ये दीवार आपका पेंट हो चुका है। बहुत ही कम समय में मैंने इतने सारे दीवार को पेंट कर दिया, जो कि इसकी जो अगर आप ब्रश से करते हैं ना तो थोड़ा सा आपका रेशा समझ में आता है, बट इस मशीन के ज़रिए अगर आप पेंट करते हैं तो इसका जो स्प्रे निकलता है वो पर्टिकुलर एक जगह नहीं जा करके पूरा फैल करके आपको जाता है दीवार पे, जो कि वो समझ में नहीं आता। वो काफ़ी प्रोफेशनल टाइप पेंट आपका लगता है कि किया हुआ है। तो इसको परचेज करने के लिए डिस्क्रिप्शन में BUY LINK है। Take care.